दोस्तो एक्जामित्र में एक बार फेट से आपका स्वागत है तो दोस्तो आप नीट रिजल्ट का बेसबर से इंतजार कर रहे थे लेकिन एंटी के सामने एक और नया बावाल आ गया है तो दोस्तो हो सकता कि आपकी रिजल्ट में देरी हो लेकिन आसा यही की जारी है कि पचीज केंडिडेट का रिजल्ट है, वो होल्ट पे रखा जाए, उनका रिजल्ट वो जारी नहीं किया जाए, तो NTA को दोस्तों ये एक रिपोर्ट बेजी गई है, UP पुलिस की तरब से, क्योंकि इन पर एलिगेशन लगाए गए है कि इन्होंने पेपर लीक से सम्मंदित या जो पेपर कंड़ेट करवाया गया था, तो उनमें ये सस्पेक्ट के तोर पे इनको काउंट किया जा रहा है, तो जो 25 केंडिडेट है, उनके लिए बोला गया है, NTA को कि इनका रिजल्ट है, वो डिकलियर ना किया जाए, बाकी के जो अधर केंडिडेट है, 16 लाग कें देट है, वो NTA की तरब से officially नहीं दी गई है, कम से कम transparency रखनी चाहिए, NTA को कि रिजल्ट कब तक जारी किया जाएगा, इससे पहले भी काफी सारे बवाल हुए थे, जैसे कि Bombay High Court में दो इस्टूडेंट के दौरा वहाँ पेटिसन दायरी की थी, भी Supreme Court में केस गया था, अ पिलाल के लिए दोस्तों यही अपडेट थी कि आपके रिजल्ट में हो सकता है, कि देरी हो सकती है, लेकिन उमीद तो इससे नहीं की जारे क्योंकि जो यूपी प्लिस के दौरा इसको किलियर कर दिया गया, जो अधर केंडिडेट है जो नहोंने एक्जाम दिया तो उनका होल्ड पर ना रखें, उनका रिजल्ट जारी कर दिया जाए और जो 25 किंडिडेट है केवल उनी का यही रिजल्ट है, वो होल्ड पर रखा जाए, तो दोस्तों पिलाल के लिए यह अपडेट थी मिलते है नेक्स्ट न्यू वीडियो में, नेक्स्ट न्यू अपडेट के सा में धन्यवाद जे हिंच जे बारत